Hello students, welcome back to my channel, this side Siddhi. And आज की क्लास में हम लोग indus valley civilization को स्टार्ट करने वाले हैं। इससे पहले मैंने आप लोगों को पूरा कम्प्लीटली स्टोन एज और कॉपर एज को कम्प्लीटली मैंने आप सबको पढ़ा दिया है। अगर आपने वो सब वीडियो नहीं देखी है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, नहीं तो आप Ancient history के playlist में जाकर के भी चेकआउट कर सकते हैं। तो आज जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक होगा वो होगा indus valley civilization यानी कि सिंधु घाटी की सभ्यता के बारे में। तो indus valley civilization की जो ये वीडियो होने वाली है इसमें हमें बहुत कुछ पढ़ना है, तो हम इसको कुछ पार्ट में डिवाइड करके तब हम इसको कंप्लीट करेंगे। तो आज हमारी ये पहली वीडियो होगी जिसके अंदर मैं आप सबको पूरा कम्प्लीटली indus valley civilization के बारे में डिस्कस करने वाली हूँ, उसके फीचर्स के बारे में बताऊंगी, उसकी खोज के बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं और साथ-साथ हम लोग ये देखेंगे कि ज्योग्राफिकल एक्सटेंट ये कहाँ-कहाँ तक ये फैला था। तो ये सारी चीज़ें हम इस वीडियो में कवर अप करने वाले हैं, तो उसके लिए वीडियो के एंड तक बने रहना क्योंकि आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है, चाहे आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, आप चाहे किसी भी कॉम्पिटेटिव या एंट्रेंस, यहाँ तक कि ugc net या फिर upsc की भी तैयारी कर रहे होंगे, तो ये वीडियो आप सबके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने आज की क्लास को। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर लो इस सीरीज़ में जुड़ने के लिए। बेल आइकन जरूर प्रेस करना ताकि आगे आने वाली वीडियोस की अपडेट आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि indus valley civilization सिंधु घाटी की सभ्यता में हमें क्या-क्या पढ़ना है या क्या-क्या हमें इसके बारे में पता चलता है। तो स्टूडेंट आज की क्लास, जैसे कि मैंने आपको बताया कि आज की क्लास जो होगी उसमें हम लोग पढ़ने वाले हैं हमारे भारत के इतिहास का सबसे पुराना जो हमारा indus valley civilization के बारे में अगर आप देखेंगे तो ये हमारे भारत के इतिहास का सबसे पुराना और दुनिया में सबसे पुराने अर्बन सिविलाइजेशन में से एक माना जाता है। ये बात आप भी जानते हैं, ठीक है। और जिसको आप लोग और किसके हड़प्पन सिविलाइजेशन यानी कि हड़प्पा सभ्यता के नाम से भी जानते हैं। तो अगर मैं बात करूं कि ivc यानी कि indus valley civilization की, तो आज से लगभग कितना, आज से लगभग साढ़े चार हजार साल पहले, ठीक है, आज से लगभग साढ़े चार हजार साल पहले, इट मीन्स छब्बीस सौ बी सी ई, ठीक है, छब्बीस सौ बी सी ई में एक अर्बन सिविलाइजेशन की तरह ये एक्सटेंड हुआ था, ठीक है, ये एक्सटेंस में आया था। तो आपको ये बात याद रखना है कि ivc जो है आज से लगभग पैंतालीस सौ साल पहले छब्बीस सौ बी सी ई में एक अर्बन सिविलाइजेशन की तरह ये एग्जिस्टेंस में आया था। तो इसमें अगर हम बात करेंगे स्टूडेंट, तो यहाँ पर इसमें क्या बताया जाता है कि यहाँ पर जो ivc का टाइटल है, जो indus valley civilization का जो टाइटल है, उसको फर्स्ट टाइम किसने यूज़ किया था, तो वो थे जॉन मार्शल ने।
तो जॉन मार्शल ने इस टाइटल का फर्स्ट टाइम यूज़ किया था, जिसको आज भी हम देखते हैं तो हम इसको हड़प्पन सिविलाइजेशन के नाम से भी इसे बोला जाता है। तो नेक्स्ट अगर हम बात करेंगे तो indus valley civilization एशिया के तीन और मेजर सिविलाइजेशन यानी कि आपकी इजिप्ट, मेसोपोटामिया और चाइना, इन तीन सिविलाइजेशंस में भी क्या हुई है, उसके समकालीन था, उसका कंटेम्प्ररी देखने को मिलता है। और indus valley civilization आज के अगर हम बात करें तो indus valley civilization का मेसोपोटामिया के साथ क्या था, एक ट्रेड रिलेशन था और इसके एविडेंस भी हमें मिलते हैं। क्लियर हो गया? तो आपको इतनी बातें याद रखनी है कि indus valley civilization जो है वो एशिया के तीन और मेजर सिविलाइजेशन का वो समकालीन था। तो वो क्या था, एंशिएंट इजिप्ट, मेसोपोटामिया और चाइना, इन तीनों का ये समकालीन रहा। और इंदस वैली का मेसोपोटामिया के साथ ट्रेड रिलेशन का एविडेंस भी है, ऐसा हमें देखने को मिलता है। तो अगर स्टूडेंट मैं बात करूं तो उस टाइम पे ऐसा माना जाता था कि indus valley civilization की जो वेस्ट वाला हिस्सा है सिर्फ वही सिविलाइज्ड है, उसको ही सिविलाइज्ड माना जाता था और ईस्ट वाली साइड को हमेशा से अनसिविलाइज्ड माना जाता था। ठीक है कि वो अनसिविलाइज्ड है, बारबेरिक है और अनकल्चरल था, जिससे कि हमें ईस्ट सिविलाइजेशन जो थी, जो ईस्ट वाला हिस्सा था, उस पर हमें ऐसा कोई भी गर्व करने वाली बात कुछ ऐसा हमें नहीं था, ऐसा यहाँ पे बताया गया था। तो यहाँ तक आप लोगों को बातें समझ में आ गई कि हमने देखा कि फर्स्ट टाइम जो है जॉन मार्शल ने क्या किया था, ivc का जो टाइटल है उसको यूज़ किया था, जिसको और क्या बोला जाता था, हड़प्पन सिविलाइजेशन। क्लियर हो गया? तो अगर मैं बात करूं कि जॉन मार्शल ने इसको ivc क्यों बोला होगा, तो स्टूडेंट आज मैं आपको एक बात बता दूं कि हमारा जो indus valley civilization है, अगर हम इसको देखें कि ये कहाँ कहाँ तक एक्सटेंड हुआ था, कहाँ कहाँ तक ये फैला हुआ था, तो हम अगर देखेंगे तो मैं आपको नेक्स्ट स्लाइड पे ले चलती हूँ। ठीक है, ये पहले हम देख लेते हैं कि आज के वीडियो में मैं आपको यहाँ पे सब कुछ बताने वाली हूँ। ठीक है, तो अगर आप बात करोगे तो हम लोग जो अभी देख रहे हैं कि यहाँ पर आपको indus valley civilization जो है स्टूडेंट, वो आपके पंजाब में, हरियाणा में, सिंध में, बलूचिस्तान में, गुजरात में, राजस्थान में और वेस्टर्न यूपी में तक ये क्या हुआ था, आपका indus valley civilization फैला हुआ था। और अगर आप लोग देखोगे तो ये सारी की सारी जगह जो है इंदस या फिर इंदस ट्रिब्यूटरीज के अराउंड लोकेटेड थी, इसीलिए जॉन मार्शल ने इसे indus valley civilization बोला था। क्योंकि आप लोगों को एक बात पता होनी चाहिए कि indus valley civilization John Marshall ने जो टर्म यूज़ करी है तो ऑब्वियस सी बात है उसके पीछे कोई रीज़न या कोई कारण रहा होगा। इसीलिए मैंने आपको ये भी बता दिया कि जॉन मार्शल ने इस टर्म का यूज़ क्यों किया था।
तो अगर हम वापस इस इंट्रोडक्शन की तरफ आते हैं तो 1924 में अगर आप देखोगे जॉन मार्शल जो कि डायरेक्टर जनरल ऑफ एएसआई थे, यानी कि आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, तो उन्होंने indus valley civilization ये टर्म यूज़ करी थी। और मैंने आपको ये भी बता दिया कि साथ में कि ये जो है indus valley civilization वो इजिप्ट, मेसोपोटामिया और चाइना का समकालीन था। और साथ ही साथ अगर आप देखोगे तो 1920 में अगर आप देखोगे तो हड़प्पा और mohenjodaro इनका भी हमें पता चलता है, वो हम आगे डिस्कस करेंगे। तो स्टार्टिंग में आपको ये बातें पता चल गई कि अगर हम देखेंगे तो ये कहाँ तक indus valley civilization आपको फ्लोरिश्ड यानी कि कहाँ तक ये फैला, तो वो पाकिस्तान और वेस्टर्न इंडिया यानी कि पश्चिम भारत तक ये अच्छे से फला फूला था, ये बात आप देख सकते हैं। तो अगर मैं आज की टाइम में अगर मैं बात करूँ स्टूडेंट, तो आज की टाइम में जो indus valley civilization है उसमें से 2000 साइट्स हमें देखने को मिलती हैं, 2000 साइट्स, ठीक है, 2000 साइट्स आपको देखने को मिलेगी। और आज के टाइम में यानी कि आज के मॉडर्न टाइम में अगर आप देखोगे तो मैक्सिमम आपको इंडिया और पाकिस्तान में ही ये साइट्स देखने को मिलेंगी। क्लियर हो गया। आगे बढ़ेंगे और हम समझेंगे इनके कुछ डिस्कवरी यानी कि Excavation की कि किसने कौन सी खोज कब की थी। तो स्टूडेंट अगर मैं डिस्कवरी की मैं बात करूं तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि दयाराम सहनी ने हड़प्पा का हड़प्पा की खोज की थी 1921 में, ठीक है। तो दयाराम सहनी क्या थे, ये एक इंडियन आर्कियोलॉजी थे जिन्होंने 1921 में हड़प्पा की क्या की थी, खोज की थी, जिसके बारे में हम इन्हें पता चला था और इन्होंने हमें बताया था, जो कि कौन सी नदी के पास था, रावी नदी के पास, रावी रिवर के पास था। तो आपको ये बात याद रखनी है कि दयाराम सहनी ने इसकी डिस्कवरी की थी और इस हड़प्पा की डिस्कवरी ने फिर अब क्या किया था, दुनिया भर के लोगों को अब हैरान करके रख दिया था, क्योंकि जब उन्होंने इस हड़प्पा का एक्सटेंसिव खोज की थी तब दुनिया भर के जो भी लोग थे, जितने भी इतिहासकार थे, वो सबके सब हैरान हो गए थे। ऐसा क्यों? क्योंकि उस समय पे सबसे वेल प्लान्ड सिविलाइजेशन का एक ऐसा नमूना उन्हें देखने को मिलता है जो हमें आज भी क्या करता है, इंस्पायर करता है, ठीक है। तो इस डिस्कवरी के बाद से ये बताया जाता है कि जब यूरोप में बारबेरिक, जब यूरोप जो है वो बारबेरिक से क्या कर रहा था, जूझ रहा था, स्ट्रगल कर रहा था, तब इंडिया में आपको एक अर्बन सिविलाइजेशन, एक हर रोज ये एक ये जो हड़प्पा है तो इंडिया में आपको उस समय देखने को मिलेगा कि जब यूरोप जो है वो बारबेरिक से जूझ रहा था, उस टाइम हमें देखने को मिलता है कि इंडिया में एक अर्बन सिविलाइजेशन एक हर रोज एक नई ऊंचाई छू रही थी, ठीक है।
अगर मैं इस कहानी की बात करूं तो indus valley civilization ने भारतीयों के खुद के इतिहास पर गर्व करने का एक मौका दिया है। ये आप भी जानते हैं कि आज के टाइम पे आप देख सकते हैं indus valley civilization जो है वो बहुत ही ज़्यादा वेल प्लान्ड सिटी थी। वेल प्लान्ड सिटी के वजह से जो उससे आज भी हम सब इंस्पायर करते हैं और हमें उस बात का क्या होता है, गर्व करने का मौका दिया जाता है। और दुनिया को ये बताया गया कि वेस्ट भी, मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि वेस्ट ही सिविलाइज्ड माना जाता था पहले के टाइम में इंडस वैली के समय पर, और ईस्ट को अनसिविलाइज्ड माना जाता था। लेकिन जब दयाराम साहनी ने हड़प्पा की खोज की थी 1921 में, तो उन्होंने ये बताया कि वेस्ट पर मोनोपोली नहीं हो सकती, यानी कि सिर्फ वेस्ट ही जो है वो अकेला ही राज नहीं कर सकता, सिर्फ वो अकेला ही सिविलाइज नहीं है। तो ये बात दयाराम साहनी ने 1921 में जब इसकी खोज की थी तब ये बात बताई थी। यहाँ तक आप सबको बातें क्लियर हो गई। तो स्टूडेंट अगर मैं बात करूँगी, आप ये दो डिस्कवरी देख रहे हैं तो ये तो 1921 और 1922 में आर डी बनर्जी आए थे जिन्होंने mohenjodaro की खोज की थी इंदस रिवर के पास। लेकिन मैं आपको स्टूडेंट एक बात बताऊं, 1853 में, ठीक है, आप लोग लिख सकते हो इसको, 1853 में कनिंघम आए थे, ठीक है, ये बात आपको पता होनी चाहिए। 1853 में कनिंघम को indus valley civilization के बारे में पता चला था, तब उन्होंने यहाँ पे हड़प्पा में क्या किया था, उसको विजिट किया था। लेकिन उस समय पर कनिंघम को इसकी कोई भी सिग्निफिकेंस शायद उन्हें कुछ भी समझ में नहीं आया था। तब बाद में 1921 में कौन आए थे, दयाराम सहनी आए थे जिन्होंने हड़प्पा की, और बाद में 1922 में कौन आए थे, आर डी बनर्जी आए थे जिन्होंने mohenjodaro की क्या की थी, खोज की थी। तो इसके बाद अगर आप देखोगे इंडस वैली में लगातार एक के बाद एक खोज यानी कि Excavation डिस्कवरी होती चली गई। अगर मैं आज आपको नाम बता दूं कुछ, तो इसमें अगर हम कुछ नाम देखेंगे तो वो है आपके कुछ एन जी मजूमदार, क्योंकि मैं यहाँ पे आप लोग इन सब चीज़ों को नोट डाउन कर लेना। तो अगर मैं बात करूँ दयाराम सहनी, आर डी बनर्जी के बाद कुछ और लोग भी आए थे जिन्होंने कुछ खोज की थी, जिसमें आप कुछ नाम लिख सकते हैं, N G Majumdar, J P Joshi, okay, J P Joshi आए थे, आर राव, ठीक है, आर एस बिष्ट और वसंत शिंदे। आप ये सारे नाम याद रखना, वसंत शिंदे और अमलानंद घोष। तो ये कुछ और भी इतिहासकार हमें देखने को मिलते हैं जिन्होंने और भी साइट्स की खोज की थी। अगर मैं बात करूँ लाइक कालीबंगा, लोथल, तो इन सारी जगहों को एक्सट्रैक्ट्रा और भी जितनी भी साइट्स हैं इन सब की क्या की थी, इन सब साइट्स को डिस्कवर किया था। तो अगर मैं बात करूँ स्टूडेंट, तो आज तक अगर हम देखेंगे तो कितने 2000 से ज़्यादा साइट्स आपको indus valley civilization sites पे पाई जाती हैं। यहाँ तक आज आपको समझ में आ गया कि सबसे पहले तो कनिंघम आए थे 1853 में, लेकिन उनको इंडस वैली की कोई भी सिग्निफिकेंस, कोई भी फ़ायदे देखने को नहीं मिला, उन्हें कुछ समझ नहीं आया, ठीक है। इस वजह से फिर 1921 में जब दयाराम सहनी ने हड़प्पा की खोज की और 1922 में आर डी बनर्जी आए, और उसके बाद अगर हम देखेंगे कुछ और इतिहासकार आए जैसे N G Mansabdar, J P Joshi, R Rao, R S Bisht और बात करेंगे वसंत शिंदे, तो ये सब लोग आए तो इन्होंने कुछ और साइट्स की खोज की थी, ठीक है। आप ये सारे नाम लिख सकते हैं। उसके बाद स्टूडेंट अगर मैं बात करूं सबसे मेजर डिस्कवरी जो की थी वो कौन थे सबसे पहले, तो आर डी दयाराम सहनी और आर डी बनर्जी के बाद जो आते हैं वो है आर एस बिष्ट, ठीक है। आर एस बिष्ट आए थे, कब आए थे स्टूडेंट? 1990 में, 1990 में आए थे, जब उन्होंने धोलावीरा की, किसकी? धोलावीरा की खोज की थी, ठीक है। तो धोलावीरा में उन्होंने क्या मिला था, उन्हें धोलावीरा में स्टोन इंस्क्रिप्शन और इंडस साइन बोर्ड मिले थे। तो मैं आपको एक बात बता दूं स्टूडेंट, जो इससे पहले हमें इंस्क्रिप्शन देखने को मिलते हैं वो सारे के सारे टेराकोटा या फिर वुड के होते थे, लेकिन हमें हड़प्पा में सबसे पहला ये स्टोन इंस्क्रिप्शन देखने को मिला था। क्लियर हो गया। सेकंड अगर मैं बात करूं तो इसके बाद जो आए थे, जिसके बारे में जो अगले अगर हमें देखने को मिलता है तो वो थे जो थे अमेंद्र नाथ, ठीक है। कौन? अमेंद्र नाथ आए थे। कब आए थे? जिन्होंने खोज की थी, ठीक है, 1997 में, जिन्होंने किस कौन सी साइट की खोज की थी, वो थी आपकी राखीगढ़ी। तो राखीगढ़ी की मैं बात करूँ तो इसकी खोज अमिंदर नाथ ने की थी, पहली बार जिसमें भारत में हमें देखने को मिलता है। याद रखना, अमिंदर नाथ ने 1997 में राखीगढ़ी की ये साइट्स के बारे में बताया था। नेक्स्ट अगर हम बात करेंगे, जो नेक्स्ट इतिहासकार आपको देखने को मिलेगा वो है आपके जो इम्पोर्टेंट है वो है वसंत शिंदे, ठीक है। तो वसंत शिंदे ने जो खोज की थी वो की थी 2014 में। तो 2014 में वसंत शिंदे ने खोज की थी हड़प्पा सिविलाइजेशन को, इन्होंने लार्जेस्ट साइट बना दिया था। तो वो कम, अगर आप अप्रॉक्स देखोगे 3000 हेक्टर, कितना? 3000 हेक्टर में ये फैली हुई थी, ठीक है। राखीगढ़ी साइट मैंने आपको बताया 1997 में अमिंदर नाथ ने इसे पहली बार इसको डिस्कवर किया और इसके बाद 2014 में वसंत शिंदे ने इसको क्या किया, सबसे हड़प्पन सिविलाइजेशन की लार्जेस्ट साइट बना दी थी, जो कि अप्रॉक्स 3000 हेक्टर तक फैली हुई थी। तो अगर मैं बात करूं तो इसने mohenjodaro को भी पीछे कर दिया था। किसने? ये राखीगढ़ी साइट, ठीक है। यहाँ तक आप सबको क्लियर हो गया।
तो अभी तक आप सबको पता चल गया कि कौन सी खोज कब हुई थी। मैंने अभी आपको स्टार्टिंग बता दिया कि indus valley civilization का टर्म किसने यूज़ किया था और किसने यहाँ पे कौन-कौन सी साइट्स हमें देखने को मिलती है और किस टाइम पे किसने खोज की थी। आइए चलिए अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि इसके बाद हमें जो हड़प्पन indus valley civilization है इसको हमें कुछ चार फेज में इसको डिवाइड किया गया था। आइए चलिए अब उसको पढ़ते हैं स्टूडेंट। इसको पढ़ने से पहले मैं आप सबको बता दूं, अगर आप लोगों ने वीडियो अभी तक लाइक शेयर नहीं की है तो जल्दी से जल्दी एक बार लाइक शेयर कर दो और इस वीडियो को एंड तक देखना, वीडियो के एंड तक बने रहना। आज इस वीडियो से आप लोग बहुत कुछ सीखने वाले हो, क्योंकि मैं आज आपको यहाँ पे बहुत कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें बेसिक्स बता रही हूँ। अगर आप लोगों ने इससे पहले कभी हड़प्पन सिविलाइजेशन के बारे में नहीं पढ़ा, इंडस वैली के बारे में नहीं पढ़ा, तो आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगी। स्किप मत करना, वीडियो के एंड तक बने रहना और लाइक शेयर करते रहना, ठीक है। इससे पहले मैं आप सबको बता दूं कि Telegram Channel का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उन दोनों Telegram Channel को आप लोग ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। एक में आपको कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेरी हो, कुछ भी पूछना हो, कोई क्वेश्चन हो, तो आप उसमें मुझे मैसेज के थ्रू पूछ सकते हैं। दूसरे टेलीग्राम में मेरे को जब भी, भी चैनल में वीडियो आती है उसका लिंक शेयर करती हूँ। कुछ भी इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं HISTORY से रिलेटेड तो वहाँ पे मैं कुछ पीडीएफ या कुछ फ़ोटोज़, यहाँ पे हम कुछ क्विज भी करते हैं, तो उसके लिए मेरे इस Telegram Channel को ज्वाइन ज़रूर करना। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं कि जैसे कि मैंने आप सबको बताया था कि अभी तक हम लोगों ने सारी Excavation की बात कर ली कि कौन सी खोज कब हुई थी और क्या सारी चीज़ें देख ली। अब हम बात करेंगे, जैसे मैंने आप सबको बताया कि हमें indus valley civilization जो है वो कुछ चार फेजेस में पढ़ने को देखने को मिलता है। तो यहाँ पर मैंने अभी सिर्फ तीन फेजेस ही लगाए हैं। तो अगर मैं स्टूडेंट बात बताऊं तो indus valley civilization का जो टाइम पीरियड देखने को मिलता है वो 3300 से लेकर के 1300 बीसीई तक देखने को मिलता है। तो मैं सबसे पहले बता दूं जो सबसे पहला फेज माना जाता है वो फेज मैं यहाँ पे लिख देती हूँ, वो आप लोग ज़रूर लिख लेना। तो पहला फेज जो होता है वो होता है आपका प्री हड़प्पा, ठीक है। प्री हड़प्पा की मैं बात बताऊं स्टूडेंट तो प्री हड़प्पा का फेज क्या होता है, 3300 से पहले का जो टाइम होता है, ठीक है, बिफोर 3300 बीसी का जो टाइम पीरियड आप देखोगे वो होता है आपका प्री हड़प्पा। तो इस दौरान अगर हम देखेंगे इस फेज में हमें क्या देखने को मिलता है, इस समय नोमैडिक लोग जितने भी थे उन्होंने सेटलमेंट बनाने लगे थे और यहाँ पे आप लोगों को देखा कि वो एग्रीकल्चर की शुरुआत हुई थी। तो ये सारी चीज़ मैं आपको स्टोन एज और कॉपर एज में ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ, जिसको हम प्री हिस्टोरिक पीरियड के नाम से जानते थे। वो सब कुछ मैं आपको वहाँ डिस्कस कर चुकी हूँ।
तो आज जो हम पढ़ रहे हैं indus valley civilization, तो हम देख सकते हैं कि इसको क्या नाम दिया जाता है, प्रोटोस्टोरिक पीरियड। ठीक है, प्रोटोस्टोरिक पीरियड के नाम से हम जानते हैं। प्रोटोस्टोरिक पीरियड में मैंने आपको पहले ही बताया था कि हम indus valley civilization और वैदिक कल्चर को कंप्लीट करेंगे। प्रोटोस्टोरिक पीरियड में आपको एक बार फिर से बता दूं, इस पीरियड में प्रोटोस्टोरिक पीरियड को क्यों क्या कहा जाता है, इसमें क्या डिफरेंस होता है कि यहाँ पे आपको रिटर्न एविडेंस देखने को मिलते हैं, लेकिन अभी भी इसको डेसिफर यानी कि पढ़ा नहीं जा सका था। प्री हिस्टोरिक पीरियड में आपको कोई भी रिटर्न एविडेंस देखने को नहीं मिलते हैं, ये चीज़ मैंने आपको वहाँ पर बताई थी। प्रोटोस्टोरिक पीरियड में मैंने आपको बताया है कि आपको यहाँ पे रिटर्न एविडेंस देखने को मिलते हैं, लेकिन अभी भी इसको डेसिफर नहीं किया जा सकता। तो indus valley civilization का अगर मैं बात करूँ, इसका टाइम पीरियड आप लोग यहाँ देख सकते हैं 3300 से लेकर के 1300 BCE का टाइम पीरियड है। तो ये तीन फेजेस में हम इसको पढ़ने वाले हैं। पहला है आपका अर्ली फेज, दूसरा है आपका मैच्योर फेज और तीसरा है आपका लेटर फेज। इन तीनों का टाइम पीरियड आप लोग नीचे देख सकते हैं। अगर मैं अर्ली हड़प्पा की मैं बात करूं तो अर्ली हड़प्पा का टाइम पीरियड 3300 से लेकर के 2600 BCE तक है। अगर मैं इस टाइम पीरियड के दौरान मैं बात करूं तो इस दौरान स्टूडेंट हड़प्पा के जितने भी बड़े-बड़े विलेजेस का यहाँ पे एमरजेंस हुआ था और बाद में ये एक अर्बन टाउन में कन्वर्ट हुए थे। आप देख सकते हो इसमें अर्ली साइट ivc का देख सकते हो, पादरी जो कि गुजरात में, कालीबंगा जो कि राजस्थान में, धोलावीरा जो कि कच्छ, हड़प्पा पाकिस्तान, ये सारी साइट्स इस समय क्या हो रही थी, अर्बन टाउन्स में कन्वर्ट हुई थी। सेकंड अगर मैं बात करूंगी मैच्योर फेज की, जिसका टाइम पीरियड है 2600 से लेकर के 1900 BCE तक, तो इस पीरियड के दौरान अगर मैं देखूंगी तो इस पीरियड के दौरान आपकी जितनी भी ग्रेट सिटीज़ हैं वो फ्लोरिश्ड हो रही थी। ठीक है, क्योंकि ivc को यानी कि आपके indus valley civilization को अर्बन बनाते हैं। तो मैं अभी आपको ये नीचे वाला समझाऊंगी जो कि ज्योग्राफिकल एक्सटेंशन हुआ था, कहाँ कहाँ तक फैला था, वो भी मैं आपको डिटेल में पढ़ाऊंगी। लेकिन उसके आगे अगर मैं बात करूँ लेटर फेज की, तो आपको इस दौरान में इसका टाइम पीरियड आप देख सकते हैं 1900 से लेकर के 1300 तक का टाइम पीरियड है। इस दौरान में स्टूडेंट अगर आपको यहाँ देखोगे तो इस टाइम पे आपको indus valley civilization का डिक्लाइन देखने को मिलेगा, जो बाद में धीरे धीरे ये सिविलाइज आपकी इतिहास बन चुकी थी। ठीक है, तो ये तीन फेजेस में हमें ये indus valley civilization को कवर अप करना है। तो स्टूडेंट अगर मैंने अभी आपको क्या बताया, अगर मैं अब नेक्स्ट टॉपिक की बात करूँ तो वो क्या होगा, उससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि अभी हम आप लोगों ने ये देख लिया, मैं आपको ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ कि आपकी तीन फेजेस में ivc देखने को मिलता है। एक फोर्थ भी है जो हम प्री हड़प्पन ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, लेकिन जो मेन है वो आपका अर्ली हड़प्पन, मैच्योर और लेटर। हिंदी वाले स्टूडेंट के लिए भी मैंने लिखा है, आप लोग बेफिक्र रहिए। तो आप लोग यहाँ पे इसको टाइम पीरियड नोट कर सकते हैं और मैंने आपको डिटेल में बता दिया कि कौन से फेज में हमें क्या देखने को मिलता है। अब अगर मैं यहाँ पे कुछ इनके बारे में अगर हम देखेंगे तो इस टाइम पे मैंने आप सबको बता दिया डिटेल में कि अर्ली हड़प्पन फेज में आपको क्या देखने को मिलता है, हकरा चरण, यानी कि हकरा फेज से ये रिलेटेड होता है, इससे बेस्ड होता है, जिसे हम घाघर हाकरा नदी घाटी में पहचाना जाता है। ठीक है, इसका टाइम पीरियड मैं आपको बता चुकी हूँ। इसमें आपको इंदस के स्क्रिप्ट के कुछ एग्जाम्पल देखने को मिलते हैं आज से तीन हजार साल ईसा पूर्व यानी बीसीई की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे, मैं आपको क्या बता चुकी हूँ, इस समय आपको यहाँ की जो कैरेक्टर अगर हम देखेंगे तो सेंट्रलाइज अथॉरिटी थी और यहाँ पे अर्बन क्वालिटी, क्योंकि हमने जो प्रीहिस्टोरिक पीरियड पढ़ा था वहाँ पे अगर आप सेटलमेंट देखोगे तो वो सब रूरल था। ठीक है, अब यहाँ से हमारी जो सिटीज़ है वो अर्बन में कन्वर्ट हो रही थी। साथ ही साथ अगर मैं देखेंगे तो उनका जो ट्रेड नेटवर्क था तो वो इस्टेब्लिश होता गया और हमें इस यहाँ पे एविडेंस क्या देखने को मिलते हैं कि अब यहाँ पे कुछ एविडेंस हमें कल्टीवेशन ऑफ क्रॉप्स यानी कि फसलों की खेती के प्रमाण भी देखने को मिलते हैं, जो कि उस समय pea, sesame seeds, dates, cotton ये सब के सब उस टाइम पे क्या कल्टीवेट यानी कि उगाए जाते थे। नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ कोट डीजी की, तो कोट डीजी जो है ये आपके मैच्योर हड़प्पन फेज का सबसे क्या इसको रिप्रेजेंट किया जाता है। तो कोट डीजी याद रखना, ये साइट आपकी मैच्योर हड़प्पन फेज में देखने को मिलती है, जिसका टाइम पीरियड मैंने आपको ऑलरेडी बताया था छब्बीस सौ से लेकर के उन्नीस सौ तक का। ठीक है, नेक्स्ट अगर हम बात करेंगे कि indus valley civilization जो है वो मैच्योर स्टेज में कब एंटर करती है, ठीक है, छब्बीस सौ बी सी ई में करती है, ये मैं आपको अभी ऑलरेडी बता चुकी हूँ। और अगर मैं अर्ली हड़प्पा कम्युनिटीज़ की मैं बात करूँ तो मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ जो हड़प्पा और mohenjodaro जो कि पाकिस्तान में और लोथल इंडिया में, तो ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलती हैं। तो उस समय मैंने आपको ये भी बताया कि हमें indus river valley civilization जो है यहाँ से स्टार्ट हो चुकी थी। ठीक है, धीरे धीरे क्या हुआ, इन्होंने बहुत सारे शहरों को छोड़ दिया था। और अगर मैं बात करूं indus valley civilization की तो आपको यहाँ पे बहुत सारे कल्चर्स देखने को आगे मिलेंगे। फिर हमारे कुछ लेटर हड़प्पन पीरियड भी हमें आगे जाके देखने को मिलेगा, जहाँ पे हमें ये पता चलता है कि अब धीरे धीरे indus valley civilization डिक्लाइन दिखता जा रहा है और वो एक धीरे धीरे एक सिविलाइजेशन अब ये इतिहास बन चुकी है। ठीक है, अब ये एक इतिहास बन जाएगा। यहाँ तक बातें समझ में आ गई।
अगर स्टूडेंट आगे बढ़ेंगे और देखेंगे कुछ ज्योग्राफिकल स्टैंड, यानी कि अब ये कहाँ कहाँ तक फैला हुआ था, अब हम इसको पढ़ने वाले हैं। तो अगर मैं बात करूं तो ये मैक्सिमम सिर्फ ये अगर हम देखेंगे तो ये सिर्फ इंदस रिवर ही नहीं, ये आपकी सरस्वती रिवर तक ये फैला हुआ था, ठीक है। अगर मैंने जैसे कि अभी आप सबको ऑलरेडी बताया कि indus valley civilization जो है वो स्टूडेंट आपके, आप चाहो तो लिख लो सब, ये आपके पंजाब में, ठीक है, हरियाणा में, ये कहाँ कहाँ तक फैला हुआ था, ये सारी चीज़ें आप सबको पता होनी चाहिए। हरियाणा में, ठीक है, सिंध में, गुजरात में, ठीक है, मैं यहाँ पे सारे नाम तो नहीं लिख सकती लेकिन कुछ कुछ नाम लिख दे रही हूँ मैं, ठीक है। राजस्थान में, ठीक है, राजस्थान, बलूचिस्तान और आपका वेस्टर्न यूपी, तो ये सारी जगहें हैं, यहाँ तक आपके indus valley civilization जो है वो एक्सटेंड हुआ था, यानी कि फैला हुआ था, ठीक है। तो ये सारी जगह स्टूडेंट मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ, ये सारी की सारी जगह आपको कहाँ पे इंदस यानी कि इंदस ट्रिब्यूटरीज के अराउंड सबके सब ये लोकेटेड थी, इसीलिए जॉन मार्शल ने इसको indus valley civilization बोला था। अगर मैं बात करूं एक थ्योरी के हिसाब से स्टूडेंट, अगर हम बात करते हैं तो indus valley civilization जो है ये पहले बहुत ही ज़्यादा, बहुत काफ़ी अगर हम देखेंगे बहुत ही ज़्यादा उपजाऊ यानी कि फर्टाइल था, इसीलिए यहाँ पर indus valley civilization का जन्म हुआ था। लेकिन मैं अगर बाद में बात करूँ indus valley civilization में फर्टिलिटी में डिक्लाइन आया और कुछ इन्वायरमेंटल चेंजेस के चलते हुए ऐसा कहा जा सकता है कि शायद अब यहाँ के लोग कहाँ पर गंगा वैली में चले गए थे, ठीक है। तो गंगा वैली पे अब ये लोग शिफ्ट हो गए थे, गंगा वैली पे अब ये लोग चले गए थे, जहाँ से आप सबका पोस्ट हड़प्पन पीरियड यानी कि पोस्ट हड़प्पन सेटलमेंट हमें देखने को मिलता है, यानी कि पोस्ट हड़प्पन यहाँ से राइज होता है, जिसके अंदर आगे जाके आप लोग जो महाजनपद और, ठीक है, महाजनपद और मगध के बारे में जो पढ़ते हैं ये हमें यहाँ से देखने को मिलेगा, ठीक है। जब ये लोग कहाँ पे चले गए थे आपके, जब ये लोग आपके चले गए थे महाजनपद और मगध जैसे किंगडम का यहीं से उदय हुआ था, यहीं से राइज हुआ था। जब ये लोग कुछ इन्वायरमेंटल चेंजेस और जब इनकी फर्टिलिटी में डिक्लिनेशन देखने को मिलता है तो ये सब के सब कहाँ गंगा वैली में चले गए थे। तो अभी तक के अगर मैं बात करूं, अभी तक हम लोगों की जितनी खोज हुई थी, डिस्कवरी हुई थी स्टूडेंट, इसके हिसाब से अगर हम बात करते हैं जो कि हमारा मैच्योर हड़प्पन्स में आते हैं, तो मैच्योर Harappan sites में अगर आप देखोगे मांडा जो कि कश्मीर में यानी कि नॉर्थ साइड में, ईस्ट में आलमगीर यानी कि जो कि उत्तर प्रदेश, और साउथ वाले हिस्से में दैमाबाद जो कि महाराष्ट्र में, और वेस्ट यानी कि सुरका सुरका गंगोर जो कि आपके पाकिस्तान में है, ये सारी की सारी आपकी Harappan sites मानी जाती हैं। तो जैसे कि मैंने आप सबको बताया कि indus valley civilization में 2000 ज़्यादा से ज़्यादा साइट्स आपको देखने को मिलती हैं। और आज के टाइम में मैं अगर बात करूं तो आज के टाइम में मैक्सिमम आपको इंडिया और पाकिस्तान में, कहाँ, इंडिया और पाकिस्तान में देखने को मिलेगा, ठीक है। तो इन दोनों में देखने को मिलेगा। लेकिन एक साइट है, अगर मैं एक साइट का नाम बताऊं, ठीक है, सुरतुगाई। अगर हम बात करेंगे एक दूसरी साइट की, कौन सी, सुरतुगाई की, तो स्टूडेंट सुरतुगाई जो है ये अफगानिस्तान में भी है, ठीक है। तो ऐसा कहा जाता है कि सुरतुगाई जो है ये हड़प्पन का ट्रेडिंग कॉलोनी था, ठीक है। ये एक ऐसी साइट है जो इंडिया और पाकिस्तान में ना होकर मैक्सिमम साइट्स आपको इंडिया और पाकिस्तान में देखने को मिलेगी, लेकिन एक सिंगल ऐसी साइट है सुरतुगाई जो कि आपको अफगानिस्तान में देखने को मिलेगा, जो कि एक ट्रेडिंग कॉलोनी थी। आशा करती हूँ आप सबको यहाँ तक बातें समझ में आ गई कि हमें जो indus valley civilization है वो कितने फेज में एवोल्यूशन में आपको पढ़ने को मिलता है, और हमने देखा कि indus valley civilization जो है इसकी खोज किस तरीके से हुई और इसका ज्योग्राफिकल एक्सटेंट यानी कि indus valley civilization कहाँ कहाँ तक फैला। आई होप आपको यहाँ तक सारी बातें अच्छे से क्लियर हो गई होंगी। स्टूडेंट अगर मैं बात करूँ तो आज मैं आपको कुछ बेसिक चीज़ें बता रही हूँ कि indus valley civilization का उदय कैसे हुआ, ये टर्म कैसे आई, किसने indus valley civilization में कौन-कौन सी साइट्स की खोज की थी और हमें इसमें क्या पढ़ने को मिलेगा। तो इसीलिए आज की पूरी क्लास में आप इसको एक इंट्रोडक्शन के तौर पे देख सकते हैं। आगे जो आने वाली वीडियो है हम उसके सिंगल सिंगल साइट्स पे और इम्पोर्टेंट चीज़ें पे डिस्कस करेंगे, उसके लिए चैनल पे बने रहना। तो आज की कुछ और बेसिक चीज़ें मैं स्टूडेंट अगर मैं बात कर बता दूं तो indus valley civilization में Town Planning की मैं अगर बात करूं तो टाउन आपकी जो है डिवाइड देखने को मिलेगी, वो दो हिस्सों में देखने को मिलती है, ये आप सभी जानते होंगे। एक था आपका अपर पार्ट जिसको सिटेडल बोला जाता था और एक होता था लोअर पार्ट। सिटेडल स्टूडेंट वो जगह होती है जहाँ पर जितने भी किंग्स होते थे या रिच पीपल होते थे वो लोग कहाँ रहते थे, सिटाडेल में रहते थे, और जितने भी लोअर पार्ट होते थे उसमें कॉमन पीपल रहते थे, ठीक है। आप लोग मुझे कमेंट करके बताओगे कि ये कौन सा डायरेक्शन था, वेस्ट ईस्ट, ठीक है। आप लोग मुझे कमेंट करके बताओगे कि सिटाडेल कौन से डायरेक्शन में था और लोअर पार्ट जो था वो कौन से डायरेक्शन में था। आगे अगर मैं बात बताऊं तो इस टाइम पे जो हड़प्पन indus valley civilization की अगर टर्म की बात करेंगे तो इस समय आपको जो मेटल्स मटेरियल जो यूज देखने को मिलेगा वो था सनड्राइड ब्रिक्स और बेक्ड ब्रिक्स, यानी कि धूप में सुखाई हुई ईंटें और पकी हुई ईंटें, इस समय इन दोनों का यूज हुआ देखने को मिलता है। ये सब कुछ मैं आपको आगे आने वाली वीडियो में डिटेल में पढ़ाऊंगी, बट आज मैं आपको ये बताने वाली हूँ कि इसके अंदर हमें क्या-क्या देखने को मिलता है और क्या-क्या चीज़ों के बारे में पता चलता है। अगर मैं बात करूंगी कि इस टाइम पे जो रोड होती थी indus valley civilization की, Town Planning की हम बात कर रहे हैं, तो वो आपको स्ट्रेट रोड मिलेगी, ग्रिड और रेक्टेंगुलर पैटर्न में मिलेगा, मतलब 90 डिग्री में आपको यहाँ की सड़कें देखने को मिलेंगी, इसीलिए इसको वेल प्लान्ड सिटी बोला जाता था। नेक्स्ट अगर हम बात करेंगे ड्रेनेज सिस्टम की, तो ड्रेनेज सिस्टम आपको अंडरग्राउंड और कवर मिलेगा ड्रेनेज सिस्टम। और ये जो ड्रेनेज सिस्टम अगर आप देखोगे तो जो घर का ड्रेन है वो बाहर के ड्रेन से क्या होता था, कवर होता था, कनेक्ट होता था, ठीक है, ताकि घर का जितना भी आप लोगों का वेस्ट मटेरियल है जितना भी, वो सब कुछ उसके ड्रेन से कनेक्ट था बाहर वाले ड्रेनेज सिस्टम से, ताकि उसके थ्रू वो बाहर जा सके। तो ये कुछ चीज़ें जो आपको हमें डिटेल में आने वाली वीडियोस में पढ़ने वाले हैं। आगे अगर मैं बात करूँ कि इस टाइम की कैसी यहाँ की बिल्डिंग्स कैसी थी, इमारतें कैसी होती थी, तो स्टूडेंट यहाँ पे आपको कुछ प्राइवेट हाउसेज मिलेंगे। तो यहाँ पर आपको सिंगल और मल्टी रूम ये दोनों देखने को मिलेंगी। कहीं कहीं पे सिंगल एक ही कमरे होते थे, कहीं कहीं पे बहुत सारे भी कमरे आपको देखने को मिलेंगे। और हर जगह आपको दो स्टोरी हाउसेस भी मिलेंगे, मतलब दो मंजिल का घर आपको इजीली देखने को मिलेगा। आगे मैं बात करूं तो यहाँ पर बड़े-बड़े हाउसेज यानी कि छोटी इकाइयों के से घिरे हुए बड़े घर, ठीक है, भी देखने को मिलेंगे। और अगर हम देखेंगे पब्लिक स्ट्रक्चर में तो हम इसमें ग्रैनरीज, सिटेडल और ग्रेट बाथ, ये तीन आपको विशाल सार्वजनिक संरचना देखने को मिलेंगी। ये सब कुछ स्टूडेंट मैं आपको डिटेल में कराऊंगी, बट आज मैं आपको बेसिक चीज़ें या कि पूरा indus valley civilization में हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं या क्या-क्या चीज़ें थी वो मैं आज आपको इस वीडियो में क्लियर करने वाली हूँ, ठीक है। तो आपने देखा कि भंडारगढ़ और महान स्नान गृह जो कि हमें mohenjodaro में देखने को मिलता है, ठीक है, आपका ग्रेनरी जो कि हमें हड़प्पन्स में देखने को मिलेगा, ये सब कुछ मैं आपको डिटेल में बताऊंगी। लेकिन अभी हम ये देख रहे हैं कि indus valley civilization का Town Planning कैसी थी, उसका स्ट्रक्चर कैसा था। आगे बढ़ते हैं, अगर आप डिटेल में देखोगे Town Planning और स्ट्रक्चर की, तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि हड़प्पा का जो कल्चर था वो Town Planning थी, ठीक है, बहुत ही अच्छी रही। तो mohenjodaro और हड़प्पा की मैंने आपको बताया कि यहाँ पे आपको सिटेडल्स और कुछ एक्रोपोलिस भी देखने को मिलेंगे, जहाँ पे आपको रूलिंग क्लास के लोग, रूलिंग क्लास के मेंबर्स वहाँ पे रहते थे। उस सिटेडल के बिलो, उसके नीचे आपको एक लोअर टाउन देखने को मिलेगा।
जो कि ब्रिक्स हाउसेस से बने हुए होते थे, जहाँ पे आपके कॉमन पीपल रहते थे। जो मैंने आपको ऊपर बेसिक चीज़ें बताई थी वो मैं आपको डिटेल में बता रही हूँ। अगर आप लोग स्टूडेंट किसी कॉलेज में हो, किसी स्कूल में हो और मेरी वीडियो देख रहे हो तो आप लोग ये सब डिटेल में लिख सकते हैं indus valley civilizations के फीचर्स में। इग्नू वाला स्टूडेंट भी अगर मेरी ये वीडियो देख रहा है तो आप सबके लिए ये वीडियो हेल्पफुल है। एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और आप लोग ऐसे ही इसको लिख सकते हैं। आगे मैं बात करूंगी, यहाँ पे ग्रिड सिस्टम भी था जैसे कि मैंने आपको बताया था, ठीक है। और साथ ही साथ यहाँ पे आपको ग्रैनरीज भी दिखने को मिलेंगी जिसमें ये लोग अपने फूड को, अपने अनाज को स्टोर करके रखते थे। तो ये सारी आपकी Town Planning है indus valley civilization की। आगे अगर हम बात करेंगे तो आपको हड़प्पन सिटीज़ में यूज़ ऑफ बर्न ब्रिक्स यानी पकी हुई ईंटों का भी यूज़ होता था। और साथ ही साथ अगर मैं बात करूँ इजिप्ट की तो ये इसका कंटेम्प्रेरी था, यानी कि इजिप्ट में अगर आप देखोगे तो ये ड्राइड ब्रिक यानी कि सूखी ईंटों का यूज़ किया गया था। लेकिन अगर हम हड़प्पन की ओर देखेंगे तो यहाँ पे पकी हुई ईंटों का यूज़ किया जाता था। अगर हम देखेंगे mohenjodaro का जो ड्रेनेज सिस्टम था वो बहुत ही ज़्यादा इम्प्रेसिव रहा था, क्योंकि ये क्योंकि बहुत ही अच्छे से वेल प्लान्ड था। यहाँ पे ऐसा नहीं था कि कभी भी पानी यहाँ पे जम जाता हो या नहीं जाता हो, इकट्ठा होता हो, ऐसा कुछ नहीं था। उन्होंने बहुत ही सही तरीके से करा था। ये सब कुछ मैं आपको आने, आगे आने वाली वीडियोस में डिटेल में कराऊंगी कि ड्रेनेज सिस्टम कैसा था, वो मैं आपको तब फिगर के थ्रू भी दिखाऊंगी, ठीक है। बट अभी आप ये देख लो कि ड्रेनेज सिस्टम बहुत ही अच्छा रहा था। और अगर आप देखोगे तो हड़प्पन में यानी कि आपकी इंदस वैली में जितने भी घर होते थे छोटे या बड़े, वहाँ पर आपको एक कुछ खुद के उनके कोर्टयार्ड और खुद के बाथरूम यानी कि उनके आंगन और खुद के बाथरूम भी होते थे, ठीक है। अगर मैं बात करूँ कालीबंगा की तो कालीबंगा में बहुत सारे घर आपको देखने को मिलेंगे जहाँ जिसमें क्या होते थे, कुएं होते थे यानी कि वेल्स हमें देखने को मिलते हैं। कुछ साइड धोलावीरा और लोथल की अगर मैं बात करूँ जो कि गुजरात में है, ये क्या थी, ये पूरी एंटायर सेटलमेंट आपकी फोर्टिफाइड थी यानी बहुत अच्छे से बनी हुई थी। और शहर के हिस्से अगर आप देखोगे तो ये क्या थी, जो सेक्शन है ये बाहर के जो टाउन से, से क्या थी, सेपरेट्स थे, यानी कि शहर के भीतर के हिस्सों को भी दीवारों से अलग कर दिया गया था। इस तरीके से इन लोगों ने अपने किलों को बना रखा था। तो ये कुछ बेसिक चीज़ें थी। मतलब आज की वीडियो में अगर आप देखोगे तो मैंने आपको इंट्रोडक्शन बता दिया, थोड़ा बहुत डिटेल में भी बता दिया, जिसमें आप सबने देखा कि किस तरीके से हमने indus valley civilization का टर्म लेकर के आए, ये अर्बन सिविलाइजेशन हमें क्यों माना जाता है, ये आज हम इससे इतना गर्व क्यों महसूस करते हैं कि हाँ आज भी हम इससे इंस्पायर हैं। और हमें इसमें चार फेजेस देखने को मिलते हैं। ये सब कुछ हमने पढ़ा और हमने ये भी देखा कि हमारा indus valley civilization जो है वो कहाँ कहाँ तक एक्सटेंड हुआ था या कहाँ कहाँ तक फैला हुआ था।
और ये भी देख लिया कि Town Planning यानी कि indus valley civilization में क्या-क्या मटेरियल्स, किस तरीके के घर और क्या-क्या देखने को मिलता है। तो स्टूडेंट आज की वीडियो में बस इतना ही रखते हैं क्योंकि वीडियो कुछ ज़्यादा लंबी हो रही है। बाकी का मैं आपको सेकंड पार्ट में कवर अप कराऊंगी जिसमें मैं आप सबको डिटेल में कराऊंगी कि ड्रेनेज सिस्टम कैसा था, ग्रेट बाथ कैसा था, ग्रैनरीज कैसी थी, ये सब कुछ मैं आपको डिटेल में कवर अप कराने वाली हूँ। और हड़प्पा, mohenjodaro, कालीबंगा, लोथल, इन सिंगल सिंगल साइट्स को मैं आपको डिटेल में एक्सप्लेन करूंगी ताकि आपको कहीं भी कोई भी डाउट ना रहे। तो आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अगर अभी भी कोई भी डाउट और क्वेरी कमेंट के थ्रू मुझसे पूछ सकते हैं। आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। बाकी की हम लोग अपनी नेक्स्ट आने वाले वीडियो में कवर अप करेंगे। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करना मत भूलना, कमेंट करके ज़रूर बताना। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया चैनल सब्सक्राइब करो, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करना। आशा करती हूँ आपको आज की वीडियो बहुत पसंद आई होगी। Telegram Channel का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, उसको ज्वाइन कर लिए, नहीं तो history Edupoint अगर आप सर्च करेंगे तो आपको चैनल ज़रूर मिलेगा। ओके स्टूडेंट, तो चलिए आज की क्लास में बस इतना ही, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.